आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, इस क्वेश्चन में क्या पूछा है? Benzenoid आइसोमर हमें बताने हैं किसके? C six H three C L B R I ठीक है? जो सी सिक्स एच सिक्स में से तीन हमने हाइड्रोजन हटाए हैं, उनकी जगह क्या क्या आ जाएगा? C L B R I ठीक है? Benzenoid आइसोमर कितने बन सकते हैं? देखो अरेंजमेंट हम करेंगे एक एक करके उठा लेंगे पेयर वाइज तो देखो, ये बेंजीन होता है नॉर्मल अब इसमें हाइड्रोजन्स की जगह अगर हम C L B R I लगाते हैं तो देखो क्या क्या केस बन सकते हैं। एक तो मान लो मैंने ये कर दिया, सबसे नॉर्मल केस, ठीक है? और इसके बाद मैं क्या बना सकता हूँ? ये है सी एल बी आर को मैंने यहीं रख लिया, आई की पोजीशन मैंने चेंज कर दी, ठीक है? फिर से सी एल बी आर को मैंने यही रखा, आई की पोजीशन और चेंज कर दी, ठीक है गाइस? फिर से मैंने एक ऑप्शन और है अभी मेरे पास, सी एल बी आर को मैंने यहीं रखा, आई की पोजीशन चेंज करके यहाँ ले आया। तो देखो सी एल और बी आर को इस पोजीशन में रखने का जो ऑप्शन है वो खत्म हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं फिक्स कर लूँगा किसी दूसरी चीज़ को। तो अब मैं क्या फिक्स कर रहा हूँ, यहाँ पर सी एल को ऊपर फिक्स रख रहा हूँ हमेशा के लिए, ठीक है? क्योंकि ऐसे ना ज़्यादा अरेंजमेंट्स जब होते हैं तो एक पार्ट एक पार्ट को फिक्स कर लेना चाहिए ताकि दूसरा उसके अकॉर्डिंगली रेफरेंस मानकर वेरिएशन शो करता रहे, ठीक है? तो मान लो मैंने सी एल को यहीं पे फिक्स रख लिया और बी आर को पहले मैंने सेकंड पोजीशन पर फिक्स किया था, तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मैं यहाँ पर फिक्स कर लूँगा, ठीक है? तो अब देखो आई आ गया यहाँ पर। अब अगले वाले केस में क्या आ जाएगा, यहाँ मैंने सी एल माना, यहाँ मैंने बी आर माना, ठीक है? और आई कहाँ जाएगा, यहाँ तो आ चुका है, तो अब यहाँ वाली पे आ जाएगा, नीचे वाली पोजीशन पर, ठीक है? अब क्या होगा, इससे अगला केस, इससे अगला केस हो जाएगा सी एल यही है, बी आर यही है, और आई कहाँ चला जाएगा, नीचे वाली पोजीशन पर था, अब इस पर आ जाएगा, ठीक है गाइस, समझ रहे हो? अब इसमें क्या हो जाएगा, अगला केस जो सी एल और बी आर की पोजीशन थी वो सेम रखेंगे और आई की पोजीशन यहाँ भी आ जाएगी। तो देखो मैंने क्या किया, एक्चुअल में सी एल के रेस्पेक्ट में बी आर, पहले तो सी एल और बी आर के रेस्पेक्ट में आई को रिवॉल्व किया, अब सी एल और सी एल के रिस्पेक्ट में बी आर जो था उसको भी मैंने एक पोजीशन खिसका के और अब उसको आई को फिर से रिवॉल्व किया, तो ये एक दूसरे के रेस्पेक्ट में अलग अलग स्ट्रक्चर्स बनते जा रहे हैं, ठीक है। अब मेरे पास ये केस भी क्या हो गया, खत्म हो गया। तो अगले वाले में मैं क्या करूँगा, जो बेंजीन रिंग होगी मेरी उसके अंदर सी एल और बी आर की मैं और अगली पोजीशन ले लूँगा, ठीक है। तो क्या करूँगा, ये बेंजीन रिंग है मान लो, तो अब मैं बी आर की और सी एल की क्या पोजीशन लूँगा? पहले सी एल कहाँ था? यहीं था। बी आर कहाँ तक आ चुका था? इस पोजीशन तक, ठीक है। तो अब मैं बी आर को नीचे वाली पोजीशन पर ले आऊँगा। ओके गाइज, अब मेरा आई का पोजीशन कहाँ आएगा? पहली पोजीशन यहाँ हो जाएगी और दूसरी पोजीशन कहाँ हो जाएगी? ये मेरा सी एल हो गया, ये मेरा बी आर हो गया। अब इसके बाद यहाँ आ जाएगी, ठीक है। अब मैं बाकी की पोजीशंस अगर देखूं तो इसके बाद वो सेम आने लग जाएंगी, ठीक है गाइज। बी आर और आई अगर मैं दूसरी केस में देखूं, अगर अब मैं अगले केस में क्या करता, मान लो आपके अकॉर्डिंग मैं ये करने वाला था, यहाँ सी एल नीचे बी आर और यहाँ के बजाय अब यहाँ पर आई आ जाता। तो देखो ये वाला केस क्या मैच नहीं कर रहा है, सी एल बी आर और आई, ठीक है। तो गाइज इस टाइप से अब ये केस क्या होते जाएंगे, धीरे धीरे मैच होते जाएंगे और ये हमारे फाइनल कितने बन गए, दस आइसोमर बन गए यहाँ पर। तो ये बेंजेनॉइडल कितने हो जाएंगे, टेन आइसोमर, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।